सत श्री अकाल जी, Canada Immigration से New Update है प्रोसेसिंग टाइम्स के रिगार्डिंग, जिसमें टूरिस्ट वीज़ा है, वर्क वीज़ा है, Study परमिट है, केयर गिवर की फ़ाइल है, spouse open work permit files है, पेरेंट्स एंड ग्रैंड पेरेंट्स की फाइल्स है, क्या स्टेटस है, अब जो इस वीक चेंज हुआ है वो हम सारा चेक करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम प्रोसेसिंग टाइम चेक करते हैं टूरिस्ट वीज़ा का, जो टेम्प्रेरी रेजिडेंट है, विजिटर वीज़ा आउटसाइड Canada और इंडिया से फाइल लगाई हुई है, इंडिया से फाइल लगाई हुई है, ये आप चेक कर सकते हैं। तो उसके अब बहुत ज़्यादा आप देखिए 90 डेज, 19 दिन में ही रिज़ल्ट आ जाता है। तो प्रोसेसिंग टाइम जो है वो काफ़ी कम होता जा रहा है विजिटर वीज़ा का। तो बहुत अच्छा टाइम है, अगर आप लगाना चाहते हैं टूरिस्ट वीज़ा इंडिया से तो आप फाइल लगा सकते हैं। ये आप चेक कर सकते हो, 6 अप्रैल का अपडेट है। उसके बाद हम चेक करते हैं इनसाइट से। इनसाइट से हमने चेक करा 11 डेज़ है ऑनलाइन के, पेपर बेस के है 33 डेज़। आप ये देख सकते हैं 33 डेज़ जो है वो है पेपर बेस के। तो इसमें आप देख सकते हैं ये 6 अप्रैल का है अपडेट। और वीज़ा एक्सटेंड करना है हमने तो 175 डेज़ ऑनलाइन है, पेपर बेस है 98 डेज़। उसके बाद हम चेक करते हैं parents and grand parents programme और इंडिया से फाइल लग रही है 111 दिन। ये आप 6 अप्रैल का अपडेट देख सकते हैं। Study permit outside Canada 9 weeks, inside Canada 2 weeks, work permit India से फाइल लगाई हुई है 8 वीक्स है। उसके बाद work permit from inside Canada initially and extend 146 days है ऑनलाइन का और 17 डेज है पेपर बेस का। सीजनल Agriculture Worker प्रोग्राम 26 दिन है ये सीजनल एग्रीकल्चर, आप ये चेक कर सकते हैं।
Economical programme में जाके एंटार्क्टिका इमिग्रेशन प्रोग्राम हमने सेलेक्ट करा सताईस महीने। ऐसे ही हमने चेक करा फैमिली स्पॉन्सरशिप में spouse open law living inside fourteen month, तो ये आउटसाइड के देख सकते हैं हम sixteen month. Spouse open work permit का पेरेंट्स एंड ग्रैंड पेरेंट्स का आप चेक कर सकते हैं ट्वेंटी थ्री मंथ। अब ये डिपेंडेंट चाइल्ड का था, ठीक है जी। अब हम इस पे देखते हैं पेरेंट्स एंड ग्रैंड पेरेंट्स का पच्चीस महीने और adopted child and another relative India से फाइल लगी हुई हो थर्टी थ्री मंथ। उसके बाद हम चेक करते हैं study permit inside two weeks था और ये एट वीक्स भी था, ऑलरेडी हम चेक कर चुके हैं। तो अब इसमें इकोनॉमिकल हम देख लेते हैं। उसके बाद हम चेक करते हैं Canada experience class five month. उसके बाद हम चेक करते हैं केयर गिवर का programme, home child care provider less than twenty four month, thirty month PR, direct to PR. काफ़ी बच्चों का ना मुझे फ़ोन आता है कि हमने पीआर की फ़ाइल डायरेक्ट लगाई है कि नहीं लगाई। तो आपको बच्चों मैं ये बताऊं कि फर्स्ट अप्रैल से ना इसके रूल चेंज हो चुके हैं। जो ये ट्वेंटी आप यहाँ से जो भी होम सपोर्ट Worker ये चाइल्ड केयर या होम सपोर्ट Worker या चाइल्ड केयर में जा रहे थे तो आपको ट्वेंटी फोर मंथ जो था वहाँ पर काम करना पड़ता था। वहाँ आप जब काम करते थे उसके बाद आप पीआर की फ़ाइल सभी लगा सकते हो, यानी कि उसके बाद लगाया जाता था ट्वेंटी फोर मंथ के बाद, यानी कि दो साल के बाद। पर Canada Immigration ने उसका रूल चेंज करके अब फर्स्ट अप्रैल से अब आप जो है बारह महीने काम करेंगे, बारह महीने यानी कि एक साल काम करेंगे, एक साल के बाद अपनी पीआर की फ़ाइल पुट कर सकते हो।
तो जिनके वीज़ास लग चुके हैं और वो कनाडा में लैंड करने वाले हैं वो, और जिनके ऑलरेडी फाइल्स लग चुकी हैं, जिनके साल डेढ़ साल से अभी वेटिंग में चल रहे हैं और उनका रिज़ल्ट अभी नहीं आया है, तो उनके लिए भी ऑटोमेटिकली ये चेंज हो गया है। और काफ़ी लोगों का अभी भी बैकलॉग में फाइल्स पड़ी हैं जिनका रिज़ल्ट नहीं आया। तो मैं आपको कहूँगी कि आप निराश ना होइए, सबका रिज़ल्ट आएगा, क्योंकि कनाडा जो है बैकलॉग फाइल जितनी पड़ी हैं, टूरिस्ट वीज़ा पड़ी है, वर्क वीज़ा पड़ी है, केयर गिवर की फाइल्स पड़ी हैं, उन सबको प्रोसेस कर रहा है, क्योंकि Canada Immigration को बार बार अपोजिशन जितने भी हों, काफ़ी वहाँ रैलीज भी हो रही हैं, जिस करके इमिग्रेशन बैकलॉग क्लियर करना ही पड़ेगा। और वो आने वाले टाइम में जिनके अभी तक रिज़ल्ट नहीं है, होप है कि उनके रिज़ल्ट आ सकते हैं और ज़रूर आएंगे, पॉजिटिव आएंगे। आप प्लीज़ पॉजिटिव रहिए। ऐसे अब हम चेक करते हैं ये home support worker less more than 24 and less than, तो इसमें हमने चेक करा 26 मंथ और लेस देन में 35 मंथ का और वैलिड बाय एप्लीकेशन। आप ये देख सकते हैं कि 35 मंथ कितने हैं, क्योंकि काफ़ी लोगों को 2021 की फ़ाइल लगाई है, उनके रिज़ल्ट नहीं आए, पर अब होली होली सभी के रिज़ल्ट आए, 2020 के भी आए हैं, 19 के भी आए, काफ़ी धीरे धीरे बैकलॉग क्लियर होता जा रहा है। प्लीज़ आप सब होप रखिए, आप सबका रिज़ल्ट पॉजिटिव आएगा और आपको पॉजिटिव रहना पड़ेगा। बिना पॉजिटिव रहे हम कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट्स को ये हो चुका है कि वो होप छोड़ते जा रहे हैं। वो प्लीज़ होप ना छोड़ें, आने वाले टाइम में सबका अच्छा रिज़ल्ट आएगा। तो क्योंकि अगर हम होप छोड़ देंगे, वो नहीं छोड़ना, क्योंकि ज़िंदगी में हमेशा होप रखनी ज़रूरी है। अगर आप होप रखेंगे तभी आपकी लाइफ आगे बढ़ सकती है। उसके बाद हम चेक करते हैं प्रोविंसी नॉमिनेट प्रोग्राम, येस हमने अप्लाई करा हुआ है, तो ये 10 मंथ है। उसके बाद हम चेक करते हैं self person and federal 44 month. उसके बाद हम चेक करते हैं Quebec class business 67 month, skilled worker federal 27 month, skilled trade federal not, इनके पास डाटा नहीं है, क्यूबिक क्लास Worker जो है 20 month and startup visa 35 month. तो ये डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज का ना जो है प्रोसेसिंग टाइम है ये चेंज होता जाता है।
अब ये काफ़ी कम हो चुका है और का जो इमिग्रेशन है वो बैकलॉग पर काम भी कर रहा है, क्योंकि ऑपोजिशन बार बार उनको पार्लियामेंट में क्वेश्चन पूछता है, क्योंकि उन्होंने काफ़ी फाइलें अभी तक क्लियर नहीं करी हैं, क्योंकि एक बार बार क्वेश्चन जब कनाडा की पार्लियामेंट में पुट होता है इमिग्रेशन को, शॉन फ्रेजर मिनिस्टर जी को, कि ये क्यों नहीं बैकलॉग क्लियर हुआ, तो उससे क्या है कि इमिग्रेशन पर दबाव पड़ता है। वो कोशिश करते हैं कि जितना हो सके बैकलॉग क्लियर हो सके। होप है कि क्लियर हो गया तो सभी के रिज़ल्ट आ जाएंगे जो वेट कर रहे हैं। होप है उनके पॉजिटिव रिज़ल्ट आए और उन्हें वीज़ा मिला कनाडा का और वो कनाडा जाए। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक भी करिए और सब्सक्राइब भी करिए। Thank you so much.